ऐसे तो आपने बची हुई ठंडी रोटी से बहुत सी रेसिपी बनाई होगी, लेकिन ये रेसिपी अभी तक ट्राई नहीं की होगी। ये बहुत ही टेस्टी और डिफरेंट सी रेसिपी है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए हमें दो रोटी चाहिए होगी, ठंडी रोटी। इन रोटियों को आपको अच्छे से क्रिस्पी करके सेक लेना है दोनों साइड से। आप सोचेंगे रोटी क्रिस्पी कैसे हो पाएगी, वो भी तवे पे। तो देखिए मैं इसको सेकना कैसे है और कैसे ये क्रिस्पी होगी मैं पूरा बताऊंगी। वीडियो स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा, पूरा वीडियो देखिएगा। देखिए दोनों साइड में इसमें घी लगाते हुए आपको पलटते जाना है। फ्लेम बिल्कुल लो रखनी है या मीडियम रखनी है और करछी से इस तरीके से आपको प्रेस करते जाना है। घी एक साइड में दो से तीन बार लगेगा और कम भी लगेगा, ऐसा नहीं है घी बहुत ज़्यादा लगेगा। दो चम्मच एक बार एक रोटी के लिए इनफ होगा और इसके लिए हमें सिर्फ दो रोटी ही चाहिए। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा घी चारों तरफ स्प्रेड करते हुए आपको लगाना है और फिर इसको पलट देना है और फिर इसको अच्छे से प्रेस करना है, वो भी लो फ्लेम पे। तो आप जैसे जैसे इसको पलटते जाएंगे और प्रेस करते जाएंगे ना, वैसे वैसे ये क्रिस्पी होती जाएगी। आप एंड में देखिएगा ये बिल्कुल रेड हो जाएगी और अच्छे से क्रिस्पी हो जाएगी। मैं आपको ब्रेक करके भी दिखाऊंगी। जैसे हमारी papdi chaat में पपड़ी होती है ना, बिल्कुल वैसे हो जाएगी। ये थोड़ा हेल्दी भी रहती है क्योंकि ये आटे से बनी होती है, मैदे की नहीं होती है और साथ ही ये बची हुई रोटियों से भी बनती है, तो आपकी रोटी भी यूटिलाइज़ हो जाएगी। तो ये बहुत ही अलग सी रेसिपी हो जाएगी, आपको बहुत ही टेस्टी लगेगी और आपके बच्चों को भी बहुत पसंद आएगी। आप बच्चों को स्नैक्स की तरह दे सकते हैं। तो ये देखिए हमारी रोटी अच्छे से क्रिस्पी हो चुकी है और बहुत ही अच्छे से रेड भी हो चुकी है दोनों साइड से। तो इस तरीके के जब ये हो जाए ना दोस्तों, उस टाइम पे आपको इसको उतार लेना है और दूसरी, अब जो हमारी दूसरी रोटी है उसको भी सेम इसी तरीके से हमको क्रिस्पी करनी है। तो हमारी दोनों रोटी हमने क्रिस्पी कर ली है। एक रोटी को अच्छे से ब्रेक कर लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लिए, अच्छे से ब्रेक कर लिया है। मैं स्टार्टिंग से आपको दिखा नहीं पाई, कैमरा ऑन नहीं हो पाया। तो आप देख लीजिए एक रोटी को इस तरीके से आपको ब्रेक करना है। और इसके लिए जो जो सामान चाहिए वो देख लीजिए। इसके लिए आलू, हरी चटनी, टमाटर, लाल चटनी, हर प्याज, हरा धनिया, हरी मिर्च और ये आलू की भुजिया चाहिए होगी। साथ ही दूसरी रोटी जो हमारी है उसको हम इस तरीके से चार पीसेस में तोड़ लेंगे। देखिए कितने अच्छे से क्रिस्पी हुई है हमारी रोटी, आप देख सकते हैं बिल्कुल पपड़ी के तरह है। तो इसको हमने चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है और बाकी को एक रोटी को अच्छे से ब्रेक कर लिया था और दूसरी को इस तरीके से चार पार्ट में डिवाइड कर लिया है। ये हमने इसलिए ब्रेक किया है, इसलिए डिवाइड किया है इसको चार पार्ट में, इसको खाने में थोड़ा इजी रहता है। अब इसमें जो हमने थोड़ी थोड़ी ब्रेक की थी ना, वो रोटी डालेंगे। साथ ही हमने इसमें रेड मीठी वाली चटनी डाली है। मैं सब चटनियों के बारे में बताती जाऊंगी, एक बार मैंने आपको बता दिया है क्या क्या चाहिए। ये हमारी ग्रीन चटनी है, खट्टी रहती है।
तो ये डाल देंगे हरी चटनी है धनिए की। ये इसमें आप आप देखिए चटनी क्वांटिटी आपके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। मैं एक एक दो दो चम्मच डाले जा रही हूँ धीरे धीरे करके। आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने एक बॉयल आलू लिया था, उसको इस तरीके से कट कर लिया था, वो डाल दिया है। अब इस पर भी हम अच्छे से एक बार चटनी डाल देंगे, जिससे कि हमारे जो ये आलू है इनमें थोड़ा फ्लेवर आ जाए चटनी का। और हल्का सा नमक भी डाल दीजिएगा और थोड़ा सा पिसा हुआ जीरा डाल दीजिएगा, इससे भी बहुत ही टेस्टी टेस्ट आता है। और आप चाहें तो इन दोनों को स्किप भी कर सकते हैं। साथ ही बारीक कटी हुई प्याज ऐड कर दी है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो स्किप कर सकते हैं, लेकिन मैं अभी ऐड कर रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही बारीक कटे हुए टमाटर, ये सब मैंने इसमें मिक्स कर दिया है अच्छे से। और ये देखिए हरी मिर्च है, ये मैंने इसमें ऐड करी है, थोड़ी सी और ऐड कर देते हैं। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी चाहते हैं तो थोड़ा अच्छे से कर सकते हैं। फिर इस पर दो दोबारा से थोड़ी सी चटनियाँ डाल दें, चटनी जैसे चाहें वैसे वैसे आप ऐड कर सकते हैं। और मैंने साथ ही इसमें थोड़ी आलू भुजिया और बची हुई जो ब्रेक करी हुई रोटी थी ना, हमारी पपड़ी थी जो, वो मैंने इसमें डाल दी है। और बचे हुए आलू वगैरह जो थे वो सब डाल दिए हैं और थोड़ी चटनी और डाल दी है। अब हमने दही लिया है फेंटा हुआ, वो मैंने एक कटोरी लिया है, यानी एक कप लिया है, वो अच्छे से डाल दिया है। उसके ऊपर मैंने बहुत ही अच्छे से बारीक कटी हुई प्याज और ये हमारी आलू भुजिया, ये सब इस पर ऐड कर दी है। उसके बाद थोड़े से और इसमें प्याज वगैरह आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं, चटनी वगैरह जो भी आपको अपने अकॉर्डिंग अच्छा या ज़्यादा करना हो वो सब आप इसके ऊपर ऐड कर सकते हैं। फिर एंड में बहुत सारी आलू भुजिया और भी डाल सकते हैं। अब इसमें मैंने हरा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल दिया है और ये अब हमारी papdi chaat बनकर तैयार है। ठंडी रोटी से इतना अच्छा नाश्ता आपने कभी नहीं खाया होगा, ये बहुत ही टेस्टी और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आएगा। आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए।